सबी भाईयों का सिर्फ एक कमेंट रहता एक भाई जो पंजाब का आलू है वो कब तक चलेगा आई मेन उना होसयारपुर का आलू कब तक चलेगा तो अभी लगबग आज 30 नमंबर हो चुका है और उना होसयारपुर का आलू जैसा कि सबी लोगों को मालूम होना चाहिए कि यह ऑघए कि चलता है और इस मेने नमंबर से ही इस स्टार्टेंग है उसकी नमंबर से बराबर चली रहा है इस महने में जितने दिन बचे हैं उतने दिन उस आलू के बचे हैं हला कि कहना यह चाहेंगे कि वह आलू जो है लगबग अभी आ पांच से लेके हफ्टा बरा I mean अगर जदिक तम चलेगा तो केबल दस दिन तक और चलेगा उना होस्यारपुर का आलू और सत्यू क्या है कि अभी क्या है हम कोल्ड श्टोरों में देख रहे हैं आज कल की खुसकबरी तो ये है केबल कि सभी कोल्ड श्टोरों में न इसी तरीके से आलू की जो कटाई है जोर सोड से आए हाला कि ये किलिए नहीं है कि आज कल विक्री हो रही है या इससे पहले की मतलब है खरिदे हुए आलू है लेकिन अभी यहां पे आपनों को हम दिखाएंगे दो तिन गाड़ियां लगी है अभी रात हो चुकी है फिर भी गाड़ियां लगी है मतलब कुछ तो है खपत तो हो रही है बराबर डिमांड अच्छी है इस समय चाहे भाव कुछ भी हो भाव जो है अन्त में भी जान लेते हैं सबसे पहले आपको यहां का थोड़ा नजारा दिखाते हैं कि रात में भी यहां पे जो आलू है लदाई चालू है एक गाड़ी तो अभी यहां पे लगी मतलब लदाई हो रही है उसके बाद में एक इधर है और अभी क्या है कि कोल्ड श्टोरों में बिल्कुल इसी पिरकार से जैसा की है आप सबी लोग ऐसा करते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे हैं सातियों क्या है कुछ हो या ना हो लेकिन क्या है चाहें वो छिबरा मूँ छेतर हो चाहें वो आपका फरकावाद छेतर हो चाहें वो आगरा छेतर हो चाहें वो कन्नो छेतर हो चाहें कोई साच्छेतर हो लेकिन जो पोजीशन देख रहे हैं आप अब दूसरी मंजिल पे हैं और बहुत सांती में बात करना चाहते हैं आज आप लोगों से अभी हमने जहां तक देखा छिब्रामों के कोल्ड इस्टोरों में जिस cold store में जाएं उस cold store में बिल्कुल इसी तरीके थे आलू की पटन पढ़िये पटन पढ़िये और कटन पढ़िये मतलब विक्री नहीं हो रही है ऐसा लोग कह रहे हैं हो रही हो या नहीं हो रही हो उससे कोई मुझे वो मनलब नहीं लगता है लेकिन एक चीज मेरे यह नहीं समझ मा रहा है जब विक्री नहीं हो रहे है इतना आलू कट रहा है सभी कोड़ों में कट रहा है हर जगे से जा रहा है अभी आमें रात हो गई है और फिर भी लगवग तीन गाड़ियां लगी है बार अभी आपको हम दिखाएंगे यार भाई आप लोग जहां जहां से वीडियो देख रहे हो चाहिए यह बास सच है या नहीं यह बताओ इस समय को लिश्टोरों से जो बिक्री है वो हमें लग रहा है ठीक ठाक हो रही है मनलब जो आलू की निकासी है ठीक ठाक हो रही हो चाहिए किस हिसाब से भी हो रही हो अभी आलू के भाव की भी बात करेंगी आज पूरे दिन आलू का भाव क्या रहा और क्या कैसा स्टेटस है सभी जगे का तो अभी हम देख पा रहे हैं सभी जगे आलू की जो निकासी है न वो बरावर हो रही हर को लिट टोड़ से इका दुका तिन चार पाँच गाड़ियां लोड हो रही है अभी क्या है कि हाँ ये बात सही है कि किसान भाई जो है आलू निकालके कानपूर मंडी में ले जाने के लिए ज़्यादा इच्छोग हो रहे हैं महीं पे आलू की विक्री कर रहे हैं लेकिन आज कानपूर की मंडी में भी आमदनी थोड़ी कम हुई थी आज कानपुर की मंडी में ना जो आमदनी है वो लगबग केबल केबल आपकी 80 गाड़ी से लेके 100 मोटर के आसपास का अनमाल लगाया गया था और लगबग कहे रहे थे कि 50-60 गाड़ी पहले का बाइलेंस भी था ख्याती और पुखराज बहां पे आपके ख्याती और पुखराज आलू जो है 300 से लेके 300 रुपे प्रती मन और 377 जो है आपका 350 से लेके और 400 रुपे प्रती मन और बहीं गर बात करें आपका जो निउ हाइलेंड आलू है वो आपका 350 रुपे से लेके और 450 रुपे प्रती मन के एसाब से विकरा है आज कानपुर की मन्डी में वहीं बात करें नए आलू की तो नए आलू जो आपका है वो लगबग आज दो हजार कटे मनलब लगबग महां पर पहुंचे थे और वहां का जो आज का भाव था नए आलू का वो 550 से लेके 650 रुपए प्रती मन के एसाब से बिकिने का जो है रिज़ू आज रहा था अब क्या है कि वेश्ट मंगाल की बात करें तो वेश्ट मंगाल में भी जो आलू का भाव था अब बात अगर करें वेश्ट मंगाल की तो वेश्ट मंगाल में आपका जियूंती आलू जो है 450 से लेके 500 रुपए प्रती कट्टा के हिसाब से रहा बिहार समस्तिपुर की बा